नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel hitech Sharma में। दोस्तों, कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में एक हफ्ते के लॉकडाउन की घोषणा की है। लॉकडाउन के दौरान सिर्फ इमरजेंसी सर्विसेज देने वाले या फिर वैक्सीन लेने जा रहे लोगों को निकलने की इजाज़त होगी और इसके लिए भी दिल्ली सरकार के द्वारा जारी किया गया e pass का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ज़रूरी सेवाओं से जुड़े लोगों के लिए e pass kaise banwaye, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि आप e pass kaise बनवा सकते हो और किस किस के लिए लागू होगा। दोस्तों, आप मोबाइल से e pass के लिए अप्लाई कर सकते हो और इसके स्टेटस को भी जान सकते हो। तो दोस्तों, video को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट video का अपडेट आप सभी को समय समय पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, video को जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। दोस्तों, इसके लिए आपको दिल्ली गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट delhi dot G O V dot in पर जाना होगा। आपको अपना गूगल क्रोम खोलना है और वहाँ पे delhi dot G O V dot in लिख लेना है और उस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों उसकी ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। यहाँ आपको सबसे ऊपर लिखा हुआ दिख रहा होगा click here to apply for epass for night curfew. दोस्तों, आपको इसको ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपनी भाषा सुन चुननी है। अगर आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हो तो इंग्लिश में ओपन कर सकते हो, हिंदी में तो हिंदी में। दोस्तों, मैं इंग्लिश में कंफर्टेबल हूँ तो मैंने इंग्लिश पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों, अगर आपने ऑलरेडी इसके लिए अप्लाई कर रखा है तो आप अपने, आपके पास एक कोड होगा, आप उसका स्टेटस चेक कर सकते हो। यहाँ आपसे पूछ रहा है कि आपको किस पर्पज़ के लिए e pass चाहिए। तो दोस्तों आपको इस पर epass for travel during curfew इसको सबमिट कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ डिटेल दी गई है कि e pass किन किन को दिया जाएगा, किन किन के लिए वैलिड होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर, नाम, अपना जिला, ऑफिस का एड्रेस जहाँ भी है, कौन सी सर्विस आप देते हो, डेट, टाइम कितने से कितने बजे तक, और उसके बाद दोस्तों आपका Aadhaar ID proof, Aadhaar card आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। लेटर फ्रॉम your employ या फिर आपके पास किसी तरह का कोई लेटर है तो वो भी आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है और इसको I acknowledge वाले इस पर टिक करके आपको इसको सबमिट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको एक कोड दिया जाएगा जो कि आप यहाँ पर चेक स्टेटस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ कोड डालकर आप उसका स्टेटस जान सकते हो कि आपका e pass वेरीफाई हुआ या नहीं। दोस्तों e pass सिर्फ उन्हीं सर्विसेज के लिए जारी होगा जो कि ज़रूरी कैटेगरी में रखी गई है, जैसे कि grocery, meat, food services, bank, ATM, insurance, media, LPG, CNG, petrol pump, private security, cold storage से जुड़े लोग शामिल हैं उसमें। इसके अलावा कोरोना वैक्सीन लेने के लिए अगर आप जा रहे हैं तो आप लोगों को भी e pass के लिए अप्लाई करना होगा। वहीं शादी में जा रहे लोगों को भी e pass का होना ज़रूरी है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कंप्लीट video. उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में आ चुकी होगी, video आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारी video को like और comment जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप सभी को लेटेस्ट अपडेट समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।